यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे हैं। तुम खेलने वाले हैं जी टी ए। तो जैसे कि आप लोगों को लास्ट वाला एपिसोड देखा होगा तो गाइस आप लोगों को तो पता होगा कि भाई यहाँ पर मैं कायो पेरिको आइलैंड गया था, क्योंकि भाई ये जो मिलिट्री कर्नल है ना ये मेरे से बोल रहा था कि अगर तेरे को अपने फ्रैंकलिन दोस्त को छुड़ाना है तो तेरे को एक मेरा काम करना पड़ेगा और कायो पेरिको के अंदर जाके जितने भी ड्रग्स के बेस है ना वो सारे के सारे डिस्ट्रॉय करने थे, जो कि भाई मैंने कर भी दिए थे। लेकिन भाई सबसे बड़ी बात ये, वहाँ पर मैंने लेसर को देखा था, वो भी एल रूबियो के साथ में। मतलब भाई लेसर दो जगह पर कैसे हो सकता है एक ही टाइम पर यार। इससे पहले भाई मैं लेसर के घर पे भी गया था, वो अपने घर पे था। बाद में मैं कायो पेरिको गया तो लेसर वहां पर भी था। यार लेसर दो जगह पर था भाई, पता नहीं गाइस ये क्या चल रहा है। बाकी ये जो बेस है ना ये हमारा नहीं है, ये लेसर का ही है। और ये जो क्रिमिनल है यहाँ पर आया हुआ है लेसर का कुछ डेटा को चेक करने के लिए। बाकी क्रिमिनल मेरे से ये बोल रहा है कि माइकल लेसर हमसे कुछ ना कुछ तो छुपा रहा है। अब पता नहीं गाइस वो क्या छुपा रहा है। बाकी आप लोगों को तो ये पता होगा कि भाई मैं व्हाइट हाउस के अंदर गया था। अब वहां जाके मैंने जो प्रेसिडेंट है ना इसका जितना भी डेटा था वो चुरा लिया है, क्योंकि अब क्रिमिनल मेरे से ये भी बोल रहा है कि माइकल ये जो प्रेसिडेंट है ना ये किसी अपने दोस्त को मतलब मिलिट्री कर्नल बनाना चाहता है और जो अभी मिलिट्री कर्नल है उसको जान से मारना चाहता है। ये भाई प्रेसिडेंट को हो क्या गया यार। बाकी अभी हमने जितना भी प्रेसिडेंट का डाटा था वो तो चुरा लिया है। पता नहीं गाइस ये क्रिमिनल कब तक पता लगाएगा। बाकी अभी मैं सीधा लेसर के पास निकल रहा हूँ, क्योंकि लेसर गाइस हमसे कुछ ना कुछ तो छुपा रहा है और गाइस वो मेरे को पता लगाना है। अगर मैं लेसर से साफ पूछता हूँ कि देख लेसर तू क्या छुपा रहा हमसे, तो भाई वो बिल्कुल भी नहीं बताएगा और क्या पता भाई वो मेरे पर अटैक भी कर दे। तो हमको छुप छुप के पता निकालना पड़ेगा। अभी गाइस मैं उसी के घर पे जा रहा हूँ। क्रिमिनल ये बोल रहा है कि माइकल उसके घर पे जा और छुपके से देख वो कर क्या रहा है। और गाइस रही बात फ्रैंकलिन की, तो गाइस वो पूरा सेफ है। मिलिट्री कर्नल ने गाइस उसको आराम से छोड़ दिया था, वो अभी अपने घर पर है। बस रही बात लेसर की, तो पता नहीं गाइस इसके दिमाग के अंदर क्या चल रहा है। ओके भाई लोग, यहाँ पर मैं अपनी गाड़ी को लेकर सीधा पहुंच चुका हूँ अभी लेसर के घर के पास में। मैं अपनी गाड़ी को जो ना पीछे की तरफ ही लगा दूंगा, क्योंकि लेसर घर के जो बाहर ना वो सी सी टी वी कैमराज लग रहे हैं और वो आराम से पता लगा लेगा कि यहाँ पर मैं आया हुआ हूँ। तो चलो सीधा गाइस इसके घर पे नहीं, नहीं आगे मैं बिल्कुल भी नहीं जाने वाला, थोड़ा पीछे की तरफ ही रहते हैं। क्रिमिनल ये बोल रहा था कि यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना है, देखते गाइस लेसर अगर बाहर निकलता है करता क्या है, उसकी हर एक चीज़ को मेरे को नोटिस करना है। और ये देखो भाई साहब सदियों बीत चुके हैं, लेकिन गाइस इनसे जो ना ये घर नहीं बन रहा है। क्या नकली वकली बंदे हैं, मैं मारूं? छोड़ो यार, मैं मारना बिल्कुल भी नहीं चाहता। चलो गाइस यहाँ पर छुपते हैं। भाई वेट करते करते इतना ज़्यादा टाइम हो चुका है भाई, मेरे को तो समझ ही नहीं आ रहा है। लेसर का सामने की तरफ भी है। गाइस मैं सोच रहा हूँ अंदर की तरफ चला जाऊँ क्या, एक बार चल के देख ही लेते हैं। और गाइस एक सेकेंड रुक जाओ, एक बंदा लेसर घर के अंदर से निकला। ये बंदा कौन है भाई? तो मेरे को चोर लग रहा है, चोर नहीं ये तो प्रिजनर है यार। और गाइस वो जो बंदा है वो तो बाइक के ऊपर बैठ के कहीं जाने वाला है, मेरे को ऐसा लग रहा है। और एक सेकेंड, यार ये बंदा है कौन? मेरे को गाइस इसका पीछा करना पड़ेगा जल्द से जल्दी। वो बंदा तो भाई फुर्ती में निकल गया यार। यार नहीं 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 यार, मेरे को बंदा पकड़ना पड़ेगा। वो तो मेरे को चोर लग रहा था भाई। ये लेसर किस किस का साथ ले रहा है यार, समझ नहीं आ रहा। एक सेकंड, वो गया किधर की तरफ भाई? वो गया कहाँ भाई? वो तो हवा की तरह गायब हो गया। लो गाइस ये रहा भाई पीछे की तरफ। और मैं चाहूँ तो गाइस यहाँ पर इसको आराम से एक गोली में इसका खेल खत्म कर सकता हूँ, लेकिन रुक जाओ, मेरे को बस ये देखना है ये बंदा जा कहाँ रहा है और लेसर ने इससे क्या बातें करी है ऐसे। इसकी तो भाई टकली टाट पे जो है ना मैं तेल उगा दूंगा, मतलब उगा क्या दूंगा, बाल उगा दूंगा भाई तेल लगाकर। चल बेटा चल, तेरी आज ऐसी तैसी करूंगा। क्या पता लेसर ने इसको कुछ काम बोला हो और वो करने जा रहा हो, कुछ भी हो सकता है यार। चल बेटा चल, तेरे को आज देखता हूँ मैं तू कहाँ तक भागेगा। अपनी गाड़ी के अंदर बहुत जान है यार, हल्के वल्के में नहीं लेना यार अपनी गाड़ी को, इतनी खतरनाक गाड़ी है। गाइस ये जो बंदा है ना, पता नहीं मेरे को कहाँ लेके जा रहा है। मैं तो ये सोच रहा हूँ जो है ना अभी एक टक्कर मार के इसका यहीं पर खेल खत्म कर देता हूँ। और एक सेकंड रुक जाओ, ओ ओ ओ ये जा किधर रहा है भाई, इसका पीछा करना पड़े। एक सेकंड एक सेकंड, ये चला किधर गया भाई? ये गायब वायब हो गया भाई साहब? गाइस ये वहीं घूमे जा रहा है। और भाई साहब ये तो अपनी बाइक को किसी, ये कहाँ लेके निकल गया भाई अपनी बाइक को? एक सेकंड रुक जाओ भाई, मेरे को भी अपनी गाड़ी के अंदर जल्द से जल्दी बैठ के उस बंकर के अंदर निकलना पड़ेगा। वो चीज है क्या? और लो गाइस हो गया भाई, अपने साथ स्कैम हो गया मेरे को लग रहा है। लो गाइस यहाँ पर ये तो बंद हो चुका है भाई, ये चल क्या रहा है मेरे साथ वो बंदा? यार मैंने ये क्या कर दिया, बहुत ज़्यादा बड़ी मैंने गलती कर दी है। सबसे पहले भाई क्रिमिनल के पास कॉल करता हूँ और मैं बोलता हूँ कि यार इस बंकर के अंदर वो जा चुका है भाई, वो तो गायब ही हो गया एक सेकंड के अंदर अंदर। मैं तो ये सोच रहा था गाइस ये कोई भाई नकली वकली बंकर होगा, लेकिन वो तो सही में अंदर चला गया यार। तो गाइस अभी क्रिमिनल से मेरी बात हो चुकी है, क्रिमिनल बोला ये सब तो ठीक है, लेकिन जो प्रेसिडेंट है ना उसको ये पता चल चुका है उसके व्हाइट हाउस से गाइस वो फाइल चोरी हो चुकी है, मतलब वो इंपॉर्टेंट उसका डाटा जिसके अंदर सारी की सारी प्लानिंग थी। और इसलिए भाई उसने भाई ना तो गाइस उसके पास कोई प्रूफ है ना कुछ है, उसने भाई अपनी जितनी भी आर्मी है वो गाइस मेरे घर पे भेज दी है मेरी फैमिली को अरेस्ट और गाइस किल करने के लिए। मैं सही बता रहा हूँ, उसकी ऐसी तैसी कर दूंगा। क्रिमिनल तो ये बोले कि माइकल कुछ ही मत करियो, क्योंकि अभी जो प्रेसिडेंट है ना ये भाई कुछ भी कर सकता है हमारे साथ, इसके पास पावर है। तो भाई पावर तो कुछ भी करेगा क्या? रुक जाओ गाइस, अभी सबसे पहले तो अपने घर पे जाके देखना पड़ेगा इसने अपनी कितनी आर्मी मेरे घर पे भिजवा दी है। चलो भाई लोग यहाँ पर मैं अपनी मर्सिडीज को लेके सीधा आ चुका हूँ अभी अपने घर पे। अबे अंधा वंधा है क्या भाई, कैसे चला रहा समझ नहीं आ रहा। और ये देखो भाई मेरे घर पे इन्होंने क्या कर रखा है यार अंदर की तो। ओ भाई छत के ऊपर भी बंदे खड़े करवा दिए हैं। माइकल की फैमिली यहाँ पर नहीं, वो तो पूरी सेफ है, लेकिन मैं सही बता रहा हूँ गाइस, मेरे तो ऐसा मन कर रहा है यहाँ पर उतर के इन सबको मारूं। ये जो प्रेसिडेंट नमूना है ये भाई मेरे से फालतू में लड़ना चाह रहा है। मेरे को गाइस अभी जो ना हेल्प की जरूरत चाहिए और मैं सीधा अभी लॉस्ट गैंग के बॉस के पास निकल रहा हूँ, क्योंकि गाइस वही एक बंदा है जो हमारी हेल्प कर सकता है। तो भाई मैं जो वो गार्ड्स है ना जो मेरे घर पे खड़े थे, मैं उनको डायरेक्ट किल नहीं कर सकता, क्योंकि अगर मैंने वो किल कर दिए तो प्रेसिडेंट तो यही चाहता है कि मैं उसके गार्ड्स को किल करूँ और वो कोई ना कोई बहाना लेके मेरी फैमिली को भी अरेस्ट कर ले। फिर तो गाइस उसके पास एक बहाना भी आ जाएगा और वो मेरे को अरेस्ट भी कर लेगा अगर मैंने अपने घर पर जाके उन उसके सिक्योरिटी गार्ड्स को मारा। तो सबसे पहले तो भाई मेरे को निकलना पड़ेगा सीधा लॉस्ट गैंग के बॉस के पास। हाँ मुझे पता है यार हमारी पहले लड़ाई हुई है लॉस्ट गैंग के बॉस की और मेरी, लेकिन वो पैसों के लिए काम करते हैं और मैं गाइस उनको थोड़ा बहुत पैसा देके अपने घर में जितने भी सिक्योरिटी गार्ड्स हैं उनको मरवा दूंगा। ओके भाई मैं अपनी गाड़ी को लेकर सीधा पहुंच चुका हूं अभी लॉस्ट गैंग के बॉस के अड्डे पे। एक तो भाई ये जो बंद है ना इतना ज़्यादा अपना बेस चेंज करते हैं, गाड़ी को अंदर की तरफ ही लेके चलते हैं। यार गेट तो ओपन कर दो भाई, इतनी इज्जत विज्जत दे दो भाई थोड़ी सी। मैं यहाँ पर आया, चलो अपनी गाड़ी को फिलहाल के लिए लगाते हैं। और यार यह देखो भाई सब तबला बजाने में लग रहा है भाई, तुम्हें कोई होश वोश नशे वसे इतने कर रखे हैं तुमने यार, क्या ही इनसे बात करूं मैं। सीधा निकलता है अंदर की तरफ। एक तो भाई सब अजीबोगरीब जगह पर गाइस ये अपना बेस बना कर रह लेते हैं। चलो अब यार कहाँ पर, एक तो एक सेकेंड लो गाइस वो रहा इसका बॉस, मेरे को यहीं से दिख चुका है। चलो इससे बात करते हैं। अबे क्या टक भाई साहब यहाँ पर हर एक बंदा नशे करने में लगा हुआ है, अलग ही सीन है। अब यार बात सुन, तेरी मदद चाहिए मेरे को। गाइस बहुत ज़्यादा बड़ी मुसीबत आ चुकी है। आप लोगों को पता होगा कि भाई ये जो प्रेसिडेंट है ना, इसने एक अलग ही मिलिट्री बेस तैयार करा था। वो मिलिट्री बेस नहीं है, वो एक मैरी वेदर का बेस था। मतलब अगर आप लोगों को पता होगा कि भाई कल क्रिमिनल ने मेरे को एक फुटेज दिखाई थी वो मैरी वेदर वाली बेस की, और भाई वो जो बेस है ना वो इतना ज़्यादा खतरनाक है। गाइस सीधी बात यह है वो जो बेस है वो भाई प्रेसिडेंट ने मिलिट्री कर्नल को मारने के लिए बनाया भाई, ताकि जो प्रेसिडेंट है वो अपने दोस्त को एक नया कर्नल बना सके और पूरे लॉस सैंटोस पर राज कर सके। और गाइस ये सारी सारी बात अभी क्रिमिनल ने मेरे को बताई है। सबसे पहले तो यार इसकी हेल्प लेनी पड़ेगी भाई, बात सुन मेरी। ऑल राइट गाइस यहाँ पर लॉस्ट गैंग का बॉस जो है ना वो तो मेरे से ये बोल रहा है कि माइकल हम तेरी मदद तो कर देंगे और तेरे को जो है ना हमको पैसा भी देना पड़ेगा, लेकिन बड़ी बात यह है कि इनके पास ना तो गन है ना ही गाइस कोई इक्विपमेंट है मैरी वेदर वालों को मारने के लिए। अब भाई क्या नकली बंदे हो भाई, जी क्यों रहे हो भाई लॉस सैंटोस के अंदर तुम तुम्हें तो हक ही नहीं है भाई, तुम्हें तुम मर जाना चाहिए भाई। चूरन लोग हैं सारे सारे, सुट्टा मारने के लिए इनके पास पैसे आ चुके हैं और ये नशा करने के लिए भी। अब चरसी बाज एक नंबर के मेरे से यार इनको थोड़ा बहुत पैसा देना ही पड़ेगा। और गाइज अभी जो ना हम निकलने वाले हैं ग्रुप सिक्स के सिक्योरिटी बेस में, वहां पर जाके हम गाइज एक टैंक चुराएंगे और मिलिट्री के इक्विपमेंट्स। गाइज यहाँ पर ये जो बंदा ये मेरे से बोल रहा है कि माइकल देख सीधा हमारी वैन को ले जा। और गाइज वहाँ पर जाने के बाद हम जो लोग हैं गाइज वेपन को भी चुराने वाले हैं और साथ के साथ काफ़ी सारे टैंक वैंक को भी चुराने वाले हैं। मेरे साथ तीन चार बंदे चलने वाले हैं और ये सारे सारे लॉस्ट गैंग के बंदे गाइज इनको मेरे को पे करना पड़ेगा, मतलब ये फ्री में तो काम करने नहीं वाले। पहली बार ऐसा हो रहा है कि भाई मैं लॉस्ट गैंग की गाड़ी चला रहा हूँ यार, मतलब ये देखो गाड़ी कितनी ज़्यादा नकली से लग रही है ना भाई। यार यार मेरे को अपनी आंखों पर भरोसा नहीं हो रहा, मतलब मेरे को लॉस्ट गैंग की हेल्प लेनी पड़ रही है। इतने बुरे दिन आ चुके हैं। चलो कोई नहीं गाइस, यहाँ पर बुरे दिन चल रहे हैं, अच्छे दिन भी आएंगे माइकल के। सीधे निकलता है अभी गाइस ग्रुप सिक्स के बेस में। और हाँ गाइस आप लोगों को मैं ये बता दूं कि गाइस ये जो ग्रुप सिक्स है ना, ये एक सर्विस है लॉस सैंटोस गवर्नमेंट की तरफ से। इनके पास काफ़ी सारे वेपन, टैंक्स, गाड़ियाँ आर्मर्ड वाली होती हैं। तो अगर हमने इनको चुरा लिया तो मैरी वेदर वालों की तो भाई ऐसी की तैसी कर देंगे। चलो गाइस यहाँ पर मैं लॉस्ट गैंग की वैन को भगाते भगाते पहुंच चुका हूँ सीधा अभी ग्रुप सिक्स के बेस में। और गाइस यहाँ पर जाने के बाद सीधा निकलते हैं अंदर की तरफ। और देखो आगे की तरफ भी बंदे बंदे खड़े हुए हैं, गेट भी खोल दे भाई। पीछे की तरफ एक सेकंड एक सेकंड, इन्होंने तो अटैक करना स्टार्ट कर दिया, गाड़ी में आग लगा दी भाई साहब। भाई ये क्या सीन हो गया भाई, तुम्हारी ऐसी तैसी मारूं, सब सब मारोगे भाई मेरे हाथों से। निकलो भाई निकलो सब के सब। और गाइस सबसे पहले तो अंदर की तरफ निकलना पड़ेगा। तुमने भाई मेरे को समझ के रखा है भाई यार, इनको कैसे पता कि भाई हम यहाँ पर आने वाले हैं। इन्होंने तो भाई डायरेक्ट हम पे भाई गोली चलानी स्टार्ट कर दी। तेरी ऐसी तैसी मारो भाई, हटना भाई यहाँ से, तो तुम लड़ोगे भाई हमसे, तुम्हारी ऐसी। चलो बेटा भाई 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 गाइस यहाँ पर तबाही में ना मचा के रख दिया है। ये लॉस सैंटोस लॉस सैंटोस बोल रहा हूँ यार इनको, ये लॉस्ट गैंग के बंदे मर वर गए क्या, मेरे को ऐसे लग रहा है। इन्होंने तो भाई कुछ पहना वहना भी नहीं है, आर्मर वार्मर कुछ भी नहीं। चोट तो काफ़ी ज़्यादा इनके अंदर यार, आराम से मजे में खेल रहे हैं तो यहाँ पर भाई ये तो गेम बजा दिया यार इन्होंने तो इनकी। भाई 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 ये तबाही वाबाही मचा दी भाई इन्होंने तो, सही में एक नंबर के काम कर दिया इन्होंने तो। चलो सीधा आगे की तरफ निकलता है, पीछे की तरफ संभाल लेना भैया। अबे चलो गाइस ये जो लोग हैं ये अपना संभाल लेंगे। इसको देखो, इसको कुछ पता नहीं है भाई। भाई यार नकली बंदे, तेरी ऐसी तैसी मारूं। चल बेटा चल, तू भी निकल। और ये ये बंदे कहाँ रह गए भाई? अबे तुम नमूने कहाँ पर रह गए, पीछे की तरफ भग के आ जाओ। और लो भाई पीछे की तरफ ये बंदे आ चुके हैं। भाई सही बता रहा हूँ, ये लॉस गैंग भाई मैं तो नकली वकली समझ रहा था, लेकिन उसने अपने टॉप लेवल के बंदे भेजे हैं भाई लॉस गैंग के बॉस ने। ये मर नहीं रहे हैं। चलो I think हमने जितने भी ग्रुप सिक्स के बंदे थे उनको निपटा के रख दिया है। और लो गाइस ये रहे भाई साहब, कितने खतरनाक खतरनाक गाड़ियाँ और टैंक तक है भाई। भाई मैं ये पीला वाला लेने वाला हूँ। बात सुनो बात सुनो, दो बंदे तो आ रहे हैं लॉस गैंग के और एक बंदा और था भाई, वो मर वर गया क्या? गाइस हमने यहाँ पर ग्रुप सिक्स के सारे के सारे टैंक वैंक चुरा लिए हैं। अब गाइस यहाँ पर वो जो मैरी वेदर वाला बेस है ना, जो कि भाई प्रेसिडेंट ने छुपा के बना रखा है। गाइस उसमें जाएंगे और पूरा का पूरा जो बेस है वो हमको तबाह करना है, ताकि गाइस जो प्रेसिडेंट है उसके पास कोई भी पावर ना बचे। इसकी ऐसी तैसी मारूं। अबे क्या ठोक ठोक कैसे रहो भाई, अंधे मंदे हो गए क्या? हाँ मेरे को पता है चलना है। गाइस वो मैरी वेदर वाला बेस हमको पूरा जला के राख कर देना है। चलो भाई साहब यहाँ पर मैं फ्रैंकलिन को नहीं लेके जा सकता क्योंकि भाई मैं नहीं चाहता कि भाई वो जो ना दोबारा से प्रॉब्लम में फंसे। और ये लोग आ रहे नहीं आ रहे? चलो गाइस अबे आ भी जाएंगे, मेरे को तो लग ही नहीं रहा है। बाकी गाड़ी, चलो गाइस सीधा निकलते हैं हम आगे की तरफ। बाकी ये टैंक इतना खतरनाक है, बस मैं क्या ही बताऊं भाई। बंदे को देखो ऐसी कुचल दिया यार भाई भाई भाई। अबे गेट खोलो भाई, तोड़ के चले जाएंगे ना तुम। और हाँ गाइस वो देखो पीछे की तरफ से बंदे भगते हुए आ रहे हैं। और गाइस काम होने के बाद मतलब जब वो मैरी वेदर वाला बेस पूरा डिस्ट्रॉय हो जाएगा ना, तो गाइस ये जो टैंक है ना ये वाला जो मेरे पास है इसको तो मैं ही रखने वाला हूँ। बाकी वो जो तीन गाड़ियाँ थी वो ये लॉस्ट गैंग के बंदे रख लेंगे। अबे साइड हो साइड हो नहीं था, मतलब एक सेकंड रुक जाओ भाई, बंदे के ऊपर इतना आसानी से चढ़ जा रहा है ना ये देखो। ओ भाई यार क्या बढ़िया चीज़ है भाई, मैं फालतू के बंदों को मारे जा रहा हूँ। चलो गाइस ये लोग भी आ चुके हैं। एक ही, अबे दूसरी गाड़ी कहाँ पर? इसके टायर देखो इतने ज़्यादा है ना, मतलब पीछे वाली गाड़ी के। अबे कहाँ रहेगा भाई तेरे नमूने। चलो भाई वो आ रहे वो लोग। बाकी एक पीछे वाले जो टैंक है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। चलो गाइस यहाँ पर टैंक की मैंने बहुत ज़्यादा तारीफें कर दी हैं। अभी सीधा मैरी वेदर वाले बेस में निकलते हैं जो कि भाई वो प्रेसिडेंट ने बना रखा है छुपा के। बेटा प्रेसिडेंट तेरे को भी बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से मारूंगा, आग ला के रख देंगे भाई। अबे यार एक तो भाई ये जो लोग हैं ना इतने स्लो स्लो आ रहे हैं, बस मैं क्या ही बताऊँ। और गाइस ये जो टैंक है ना कोई छोटा मोटा टैंक नहीं है, इसके अंदर लेजर लग रखी है। मतलब वो देखो, ओ, ओ एक सेकेंड, ये ऊपर कैसे जाती है भाई, मेरे को तो समझ नहीं आ रहा है। बाकी ये लेजर इतनी खतरनाक है भाई, अगर कोई बंदा है गाड़ी वाड़ी आ जाती है ना भाई सब तबाह करके रख देगा। सामने तरफ गाड़ी आ रही है, चल बेटा निकल यहाँ से। और भाई क्या खतरनाक टक्कर मारी है तेरी ऐसी तैसी, मतलब भाई वो बंदे ही मर गया। वाह भाई वाह, आ जाओ बेटा आ जाओ, आराम आराम से लाओ, आराम आराम से। अबे ठोकना नहीं है, ठोकना नहीं है, बड़े प्यार से। चल बेटा हटा इस टैंक को। अबे यार ये क्या अड़ गया, इसको देखो। अबे हटा, अबे अबे कचड़ा बना के रख दूंगा यार एक सेकंड भाई साहब, ये देखो। अबे हटा यार इसको। चलो भाई मैं तो निकल चुका हूँ, ये अपना आ जाएंगे। अबे मारते मारते आ जाओ भाई साहब। वो ट्रक वाले को देखो, ये कहाँ क्या कर दिया है भाई उन्होंने, भाई अलग ही सीन है। लॉस्ट गैंग वाले बंदे भी ना मजा उठा रखा है उन्होंने भी। गाइस आप लोग लेफ्ट की तरफ देखो, ये पूरा का पूरा जो बेस है ये भाई मैरी वेदर वालों का बेस है। इनकी ऐसी तैसी मारूं। चलो भाई रेडी तो होना यार, पीछे की तरफ ही आ रहे हैं। Three two one let's go. चलो बेटा निकलो तुम्हारी ऐसी तैसी, सबके सब मरने वालों। अब भाई सभी क्या कर रहे हैं भाई ये लोग। और एक सेकंड रुक जाओ, ये क्या हो गया भाई, अपना टैंक फट गया भाई, ऐसा कैसा पॉसिबल हो सकता है भाई? भाई भाई चल के, अब एक सेकंड एक सेकंड, अब क्या मार वार हो गया क्या भाई? तो अंदर तुम्हारी ऐसी तो चल बेटा निकल यहाँ से। गाइस यहाँ तो कुछ ज़्यादा तबाही मच गई है यार, अपना टैंक कैसे फट सकता है भाई, मेरे को तो अपने आप को भरोसा नहीं हो रहा है पूरा। ते चल बेटा हट यहाँ से, तू भी निकल, अ, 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 चल बेटा हट। एक सेकंड एक सेकंड, अबे अंकल अंकल, अबे अबे भग कहाँ रहा है बेटा, भग कहाँ रहा है भाई साहब, सारे बंदे मार जा चुके हैं यहाँ पर, कुछ ज़्यादा तबाही तबाही मच चुकी है, सब के सब मरोगे भाई। यहाँ पर ट्रेनिंग चल रही थी क्या, मेरे को ऐसे लग रहा है। मारो भाई मारो, अबे लॉस्ट गैंग वाले बंदे ये कहाँ भग गए भाई। और गाइस बाहर की तरफ तो कुछ ज़्यादा खतरनाक सीन चल रहा है। हटा यार लॉस्ट, यार क्या करने में लग रही तेरी ऐसी तैसी मारो। चल बेटा निकल यहाँ से। और ये चल क्या रहा है बाहर की तरफ, बेटा तुम मारोगे मेरे को। और एक ये कौन चला रहा है भाई, ये तो भाई एक सेकंड रुक जाओ गाइस, यहाँ पर तो कुछ ज़्यादा खतरनाक सीन हो चुका है। अबे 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 चल बेटा हट यहाँ से, कहाँ भागने की कोशिश करी जा रही है। अबे तू मारेगा मेरे को, इतना बड़ा हो गया, अब एक और ले। और गाइस यहाँ पर ये देखो, मतलब ये चल क्या रहा है भाई, सारे में आग लग चुकी है और ये लॉस्ट गैंग वाले बंदे भी मारे जा चुके हैं भाई। मैं क्या अबे अच्छा ये तो अपने बंदा, अबे भाग जा भाग भाग निकल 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 भाई यहाँ से। यहाँ पर तो गाइस तबाही मच चुकी है यार, ये बंदा अब तक लड़ने में लग रहा है, ये देखो। अब कुछ नहीं होने हो सकता भाई, यहाँ से निकलना पड़ेगा। गाड़ी उठाते हैं फटाक से यार, ये तो गाइस कुछ ज़्यादा बेकार सीन हो गया। अबे आके बैठ, अगर अबे आके बैठ ना, जल्दी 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 गाड़ी स्टार्ट हो यार। ये बंदा बाहर में जाए, मैं चुपचाप निकलता हूँ। ये हो क्या रहा भाई यहाँ पर, पुलिस वाली गाड़ी अबे अपने आप ही ब्लास्ट हो जा रही है। अबे भगन दो भाई भगन दो यार, ये ये देखो मतलब गाड़ी का टायर ही फट चुका है यार। अबे यार ये क्या चल कर रहा है यार, एक सेकेंड, तुम्हारी ऐसी तैसी मारो बेटा, यही मारो सबको, तेरी ऐसे। चल बेटा निकल यहाँ से, गाड़ी छोड़ दे गाड़ी छोड़ दे, गाड़ी तुम्हारे बस की नहीं है, तुम आज गाड़ी नहीं चला पाओगे। चलो गाइस यहाँ पर चुपचाप निकलना पड़ेगा यार। एक सेकंड, पीछे वाले रास्ते से निकलते हैं, क्योंकि पीछे वाले जो रास्ता है ना वो I think हाँ गाइस रेलवे ट्रैक्स का है। बस मेरे को रेल यार रेलवे ला, ओ गाइस रेल आ चुकी है, रेल रेल पकड़नी पड़ेगी फाइनली। यार यार यहाँ से अगर मैं रेल पकड़ लूँगा, चलो। ओ भाई यार ये क्या सीन हो गया, अबे उठो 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 माइकल फटाक फटाक, चलो चलो चलो। लो भाई साहब फाइनली मैं रेल पे चढ़ चुका हूँ। चुपचाप यहाँ से निकलना पड़ेगा लॉस सैंटोस के लिए। भाई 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 यहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़ी मुसीबत आ चुकी है गाइज। ऊपर तरफ हेलीकॉप्टर भी है बेटा, बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से मारो तुमको। चल बेटा निकल यहाँ से, ले बेटा। गाइज यहाँ पर मैंने जो हेलीकॉप्टर वाला है इसकी मैंने तबाही मचा कर रख दी। चलो ओ भाई क्या बुरी तरीके से फटा है। चलो I think मैं गाइज चुपचाप यहाँ से निकल सकता हूँ। गाइज ये जो पुलिस है ये तो भाई मेरा पीछा नहीं छोड़ रही यार। एक सेकंड रुक जाओ, आ, पीछे की तरफ कोई हेलीकॉप्टर तो नहीं है ना? नहीं नहीं हेलीकॉप्टर तो नहीं है। और गाइज ये जो लोग हैं ना ये जल्द से जल्दी I think छोड़ देना चाहिए मेरा पीछा। बाकी नहीं गाइज कोई भी गाड़ी मेरे को नहीं दिख रही है और मैं पुलिस की जो रेडार है इससे काफ़ी ज़्यादा बाहर आ चुका हूँ। सबसे पहले तो गाइज आगे की तरफ निकलता हूँ चुपके चुपके से। और हेलीकॉप्टर यार वो आ रहा है भाई, वो आ रहा है। एक सेकेंड, जो भी गाइज मेरे करीब आएगा तेरी तो ऐसी तैसी मारूँ।
आ, मरेगा भाई, मरेगा मरेगा। एक सेकंड गाइस, यहाँ पर आर पी जी निकालने का टाइम आ चुका फाइनली। आज मैं इनको बिल्कुल भी छोड़ने वाला। लो भाई वो अपने रेड चला ही गया भाई वो। और भाई यार ये क्या हो गया भाई सब, एक सेकंड एक सेकंड, क्या लैंड वैंड कराया क्या या? ओ भाई कितनी गंदे तरीके से मारा है। और भाई साहब ये तो भाई ट्रेन में ही आगे गिर गया यार। चलो गाइस ये हेलीकॉप्टर भी जा चुका है और I think अब मैं पूरा सेफ हूँ। थोड़ा आगे तरफ और निकल चलते हैं, पुलिस वाले भाई पता ही नहीं लगा पाएंगे कि गाइस यहाँ पर मैं कहाँ गया। बीच रास्ते में गाइस यहाँ पर जो है ना मैं कूद जाऊँगा ताकि इनको कुछ पता ना लगे। ओके गाइस यहाँ पर जो पुलिस वाले हैं इन्होंने भाई मेरा पीछा करना तो छोड़ दिया है जैसे तैसे करके। बाकी मैं पूरा भी सेफ हूँ। I think मेरी जो शक्ल है ना वो भी वो सी सी टी वी कैमरे में ना ही हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और अभी मेरे पास मिलिट्री कर्नल कॉल आई है और मिलिट्री कर्नल मेरे को तुरंत के तुरंत ही मिलिट्री बेस के अंदर बुला रहा है। तो भाई मैं ये देखो खड़ा कहाँ पर हूँ यार। चलो गाइस यहाँ पर कूदना पड़ेगा यार। यार रोड कितनी ज़्यादा दूर है भाई, मेरे को पैदल भागना पड़ेगा। चलो भाई साहब यहाँ पर एक जंप लगानी पड़ेगी। और यार गाड़ी उधर की तरफ आ रही है तो आराम से रहा भाई यार, कूद जा कूद जा भाई साहब। फाइनली मैं कूद चुका हूँ। और गाड़ी वाले रोक लो भाई। भाई ये गाड़ी वाला कितनी तेज में लेके निकला है, इसकी ऐसी तैसी मारूं भाई साहब। मैं सोच रहा था वो गाड़ी हाथ लग जाएगी। चल बेटा तू दे अब गाड़ी अपनी। क्या गाड़ी आ रही है भाई ये। आंटी फटाक से उतरो, इतना टाइम नहीं है, टैक्सी लेके निकल जाना यार आराम से। चलो भाई मैं निकलता हूँ सीधा अभी मिलिट्री बेस के लिए। देखते हैं जो कर्नल है वो क्यों बुला रहा है। बोल रहा माइकल फटाक से आ जा, कुछ अर्जेंट बात करनी है तेरे से। चलो यार एक तो भाई ये जो गाड़ी ना इतनी स्लो है, सुस्त है। ओके गाइस यहाँ पर मैं अपनी गाड़ी को लेकर सीधा पहुँच चुका हूँ अभी एक अलग ही जगह पर, क्योंकि ये जो कर्नल है ना इसने भाई मेरे को यही जगह बताई है। अबे नेता तू क्यों आ रहा मेरे पास, तेरे से क्या चालान कटवाना पड़ेगा क्या? भाग जाए यहाँ से, नहीं तो सुधार दूँ यहीं कहीं। चलो और लो वो रहा कर्नल, किससे फ़ोन पे बात करने में लग रहा है। मुझे लगा भाई मेरे पास ही कॉल कर रहा होगा, लेकिन नहीं यार किसी और से बात कर रहा है। चलो गाइस यहाँ पर इससे कॉल रखने की बात करते हैं। लो और गाइस अभी जो मिलिट्री कर्नल है वो मेरे से ये बोल रहा है कि माइकल यहाँ पर मिलिट्री बेस के अंदर किन्हीं हैकर लोग ने दोबारा से इनका जो कंट्रोल रूम है वो पूरा हैक कर लिया है। ये बोल रहा है कि माइकल अपना फ़ोन ऑन करके देख, और ये जो प्रिजनर्स लोग हैं ना इन्होंने ये काम किया है। और वेट यार ये बंदा तो मैंने टकला जो था ये तो मैंने लेसर के घर के बाहर देखा था भाई, जो कि भाई मेरे हाथ से निकल गया। ये चल क्या रहा है भाई साहब? गाइस मुझे तो लग रहा है आपको जो मिलिट्री बेस में अटैक हुआ है, जो हैकर वाला अटैक हुआ है, वो लेसर काम तो नहीं है ना? मेरे को ऐसे लग रहा है यार, क्योंकि ये जो बंदा था ना वो लेसर का दोस्त था यार। अगर मैंने मिलिट्री कर्नल से ये बोल दिया ना कि ये तो लेसर घर के बाहर निकला था भाई, मैंने देखा था भाई साहब, मिलिट्री कर्नल लेसर को भी पकड़ लेगा साथ के साथ इस बंदे को भी। यार मैं क्या बोलूँ मिलिट्री कर्नल से, फिलहाल के लिए मैं बोल देता हूँ कि मेरे को अभी कुछ नहीं पता इस बारे में। चलो गाइस यहाँ पर मैंने कर्नल से बोल दिया कि कर्नल यार मेरे को तो अभी तक कुछ भी इस बारे में अंदाजा नहीं है और ना ही मैं इस बंदे को जानता हूँ। वो जो प्रिजनर था अगर मैंने बता दिया होता ना, मैं सही बता रहा हूँ, लेसर नहीं बचता भाई बिल्कुल भी। चलो और अभी मेरे पास फ्रैंकलिन नमूने की कॉल आई है, वो मेरे को बुला रहा है भाई अपने घर पे। पता नहीं क्या सीन है यार उसके साथ भी। वो बोल रहे हैं माइकल जल्दी आ यार, तेरे से बहुत ज़्यादा अर्जेंट बात करनी है।
यार इनके साथ भी अलग ही सीन होते रहते हैं। चलो गाइस सीधा भी निकलते हैं फ्रैंकलिन के पास और देखते हैं क्यों ही बुला रहा है यार नमूना। तो भाई साहब यहाँ पर मैं अपने ट्रक को लेके सीधा पहुंच चुका हूँ अभी प्लेबॉय मैंशन, क्योंकि जो फ्रैंकलिन है उसने गाइस मेरे को यहीं पर ही बुलाया है। और एक सेकंड रुक जाओ भाई, पार्टी वार्टी चल रही है क्या भाई यहाँ पर? ये स्टॉल कैसे लगा रखे हैं? एक सेकेंड, ये देखो भाई, मुझे लग रहा है यहाँ पर कुछ पार्टी वार्टी होने वाली है। अबे फ्रैंकलिन नमूने कहाँ पर है बेटा तू? चलो गाड़ी को यहाँ पर लगाते हैं। और एक सेकेंड यार, ये चल क्या रहा है भाई? अबे यार एक सेकेंड एक सेकेंड गाइस, यहाँ पर साफ सफाई होने में लग रही है। गार्डन वार्डन भाई इन्होंने पूरा सजा कर रख दिया है भाई। रेड कारपेट कोई सेलिब्रिटी आ रहा है क्या? ये रहा फ्रैंकलिन, पता नहीं क्या करने में लग रहा, कॉफी मार रहा अपना मजे में। अबे क्या बात हो गई भाई, जल्दी जल्दी बता, मेरे को और भी काम है यार। तो गाइस यहाँ पर फ्रैंकलिन मेरे से ये बोल रहा है कि माइकल कुछ दिनों में मेरी शादी होने वाली है। भाई साहब इसलिए गाइस ये डेकोरेशन करवा रहा है। अभी गाइस पूरा एक से डेढ़ हफ्ता है, लेकिन अभी से ही डेकोरेशन। अबे भाई, और इसकी हालत देखो भाई क्या हो चुकी है। भाई मैं तो सोच रहा था यहाँ पर ये बिजनेस की डील वील कर रहा होगा, लेकिन ये तो शादी में चूर हो रखा है भाई। हमारे ऊपर यहाँ पर इतने बड़े बड़े इंजाम लग रखे हैं, मिलिट्री कर्नल और गाइस जो प्रेसिडेंट है वो भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। प्रेसिडेंट की तो यार ऐसी ही तैसी करनी पड़ेगी, उसको तो गाइस जान से मारना पड़ेगा क्योंकि हमारे पास कोई और चारा नहीं है। बाकी ये जो फ्रैंकलिन है इसको शादी से ही फुर्सत नहीं है, इसके पहले शादी करवा दो यार, पता नहीं क्या सीन है। तो चलो गाइस I think आज की वीडियो के लिए बस इतना रखते हैं। I hope video आपको अच्छी लगी, अच्छी लाइक कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब लेना। मैं मिलता हूँ इसके अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye and thanks for watching. और हाँ गाइस, मेरे से बात करने के लिए आप लोग मेरा डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन कर सकते हो, डिस्कॉर्ड सर्वर पर मैं ऑनलाइन रहता हूँ। और हाँ, मेरे को इंस्टाग्राम फॉलो करना बिल्कुल भूलना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा।
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down.